नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। ऐसे संकेत मिलने लगे हैं कि नीतीश कुमार और वाम दल मिलकर के इनिशिएट कर सकते हैं तीसरे मोर्चे के लिए, और कुछ दूसरे चेहरे भी हैं जो तीसरे मोर्चे का हिस्सा बनना पसंद करेंगे। जैसे हरियाणा में इंडियन नेशनल लोकदल है या केसीआर है, या अगर ये लोग प्रयास करें तो बीजू जनता दल के नेता नवीन पटनायक हैं। अलग-अलग राज्यों में कुछ ऐसे दल, कुछ ऐसे नेता इनको मिल जाएंगे जो इंडी अलायंस में कंफर्टेबल महसूस ना कर रहे हों, जिनके साथ सीट शेयरिंग के मुद्दे को लेकर के अन्याय किया जा रहा हो या अन्याय होने की आशंका हो, या ये भी कह सकते हैं कि जिनकी विचारधारा जो है वो कांग्रेस से उतनी मिलती नहीं है या कांग्रेस के तौर तरीकों से वो नाराज रहते हैं। इनमें अखिलेश यादव भी हो सकते हैं, या अखिलेश यादव नहीं हो तो मायावती भी हो सकती हैं। और ये जो मैं कह रहा हूं कि वामपंथी और नीतीश कुमार तीसरे मोर्चे को पुनर्जीवित कर सकते हैं या उसको इनिशिएट कर सकते हैं, इसकी वजह ये है कि ज्योति बसु की पुण्यतिथि है 17 जनवरी को, और कलकत्ता में एक कार्यक्रम रखा हुआ है वाम दलों ने, उसमें नीतीश कुमार को आमंत्रित किया गया है। नीतीश के जो सूत्र हैं, जो प्रवक्ता हैं नीरज कुमार, हालांकि उन्होंने अभी इस बात की पुष्टि नहीं की है कि नीतीश कुमार ने इस कार्यक्रम में जाने की हामी ही भर दी है, लेकिन जो सीपीएम के नेता हैं सलीम मोहम्मद, उनका कहना है कि मुझे पूरा यकीन है कि नीतीश कुमार कलकत्ता पहुंचेंगे। अब या तो उनकी बात हुई है या उनको लग रहा है कि ये ऐसा अवसर है जब नीतीश कुमार वाम दलों के साथ खड़ा हुआ दिखना चाहेंगे।
और क्यों खड़ा हुआ दिखना चाहेंगे? क्योंकि हाल में कुछ ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिनकी वजह से नीतीश कुमार कांग्रेस से भी नाराज हैं, ममता बनर्जी से भी नाराज हैं और कुछ दूसरे घटक दलों के नेताओं के तौर तरीकों से, रवैयों से और उनके विरुद्ध पर्दे के पीछे से षड्यंत्र रचने को लेकर के भी नाखुश हैं। तीन चार दिन पहले दिल्ली में जब कांग्रेस ने बिहार में सीट शेयरिंग के लिए दोनों दलों को आमंत्रित किया, यानी लालू यादव की राष्ट्रवादी जनता पार्टी को, जनता दल को और नीतीश कुमार के जनता दल यू को, तो नीतीश कुमार उस बैठक में नहीं गए, अपने किसी प्रतिनिधि को भी नहीं भेजा, बल्कि उन्होंने कह दिया कि लालू यादव ही दोनों दलों के बारे में फैसला कर लेंगे, यानी उनके पार्टी के प्रतिनिधि ही फैसला कर लेंगे। उनकी पार्टी की तरफ से मनोज झा गए थे और संभवतः सोमपाल थे। तो नीतीश कुमार का दिल्ली अपने प्रतिनिधि को नहीं भेजना सीट शेयरिंग के मुद्दे पर यह शो करता है कि जिस तरीके से उनको संयोजक बनाए जाने की प्रक्रिया को बाधित किया जाता रहा है और इस खेल में कांग्रेस जैसे नीतीश कुमार नाराज हैं कांग्रेस से और नाराज हैं ममता बनर्जी से, नाराज हैं अरविंद केजरीवाल से। वैसे तो वो लालू यादव से भी नाराज हैं। बताते हैं कि चार बैठकें अब तक इंडिया अलायंस की हो चुकी हैं, लेकिन लालू ने किसी भी बैठक में संयोजक के तौर पर नीतीश का नाम आगे नहीं किया है। लोगों का तो यहाँ तक दावा है कि नीतीश कुमार की अगर चले या उनकी मर्जी पूरी करने के लिए भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व तैयार हो तो वो फिर पर फिर पलटी मार करके भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जा सकते हैं, अभी भी जा सकते हैं। लेकिन भाजपा इस बार उनको भाव नहीं दे रही है, संकेत नहीं दे रही है। अभी हाल में आपको याद होगा चार पाँच दिन पहले ही नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जा रहा है, ये खबर चली थी मीडिया में। और ये भी सूचना मिल रही थी कि केजरीवाल की उद्धव ठाकरे से बात हुई है, फला की ढिमकाने से बात हुई है, ढिमकाने की फला से बात हुई है। उसके बाद ममता बनर्जी की तरफ से एक बयान दिया गया या ये कहा गया कि ममता बनर्जी इसके खिलाफ हैं और ममता बनर्जी को लगता है कि अगर नीतीश बाबू को संयोजक बनाया जाता है तो इसका इंडी अलायंस को या दूसरे घटक दलों के नेताओं को फ़ायदा उतना नहीं मिलेगा जितना नीतीश कुमार को मोदी वर्सेस नीतीश कुमार होने के बाद बिहार में मिल जाएगा। यानी वो मामला एक बार फिर ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। अब हालत ये है कि केरल को लेकर के वाम दलों और कांग्रेस में कोई समझौता नहीं होने जा रहा है। वाम दलों ने तो इस बार राहुल गांधी को भी कह दिया है कि आप वायनाड की जगह कोई और सीट तलाश कर लें तो बेहतर रहेगा। वहाँ से वो किसी और को लड़ाना चाहते हैं। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी वाम दलों को बर्दाश्त ही करने को तैयार नहीं है। वो तो कांग्रेस को भी बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। केवल दो सीटें जहाँ से कांग्रेस जीती थी, एक बरहमपुर और एक और, बस वो दो सीटें वो कांग्रेस के लिए छोड़ना चाहती है। तो अधीर रंजन चौधरी का बयान भी इधर आया है। उन्होंने कहा है कि गठबंधन धर्म के नाम पर अगर 42 में से केवल दो सीटें कांग्रेस को लड़ने के लिए मैडम कह रही हैं ममता बनर्जी, तो फिर कांग्रेस का क्या फ़ायदा है? कांग्रेस क्यों इतना बड़ा त्याग करे? जबकि ममता बनर्जी दिसंबर में ये बयान दाग चुकी हैं। शायद 19 दिसंबर को उन्होंने कहा था कि पश्चिम बंगाल में तो टीएमसी और भारतीय जनता पार्टी की सीधी लड़ाई है और कोई दल दौड़ में भी नहीं है, मुकाबले में भी नहीं है। तो ममता बनर्जी का जो ये रवैया है कुल मिलाकर के इंडिया अलायंस को लेकर के, उससे वैसे तो कांग्रेस भी नाराज़ है, दूसरे दल भी नाराज़ हैं, लेकिन नीतीश इसलिए नाराज़ हैं क्योंकि ममता बनर्जी ने एक बार फिर जो चांस आया था उनके संयोजक बनने का, उसमें भी लंगड़ी मार दी। तो नीतीश कुमार अगर वाम दलों के इस कार्यक्रम में शामिल होते हैं 17 जनवरी को ज्योति बाबू की पुण्यतिथि पर जो आयोजित किया जा रहा है, तो ये माना जा रहा है कि तीसरे मोर्चे का आगाज कलकत्ता से वाम दल और नीतीश कर सकते हैं। और कई राज्यों में कई घटक दल हैं इंडिया अलायंस के, या जो अभी इंडिया अलायंस के साथ नहीं है, जो तीसरे मोर्चे में खुशी-खुशी शामिल हो जाएंगे। तो ऐसे में 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले मुझे लगता है कि अभी पिक्चर बाकी है।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।